नमस्कार छात्रो, राश्ट्रिय मुक्त बिद्याले सिक्षा संस्थान में आप सभी का मैं डॉक्टर विक्रम जी सिंग स्वागत करता हूं। आज हम सब कोर्स कोर्ट 504 के तहट प्रारंभिक स्थर पर गनीज सिच्छन की समस्या प्रस्तुतिकरन बिधी पर चर्चा करेंगे। समस्या प्रस्तुतिकरन नएने प्रकारों के समस्याओं को बनाने या उसी समस्या का पुननिर्मान करने की प्रक्रिया है। अर्थात यह समस्याओं के अंदर समस्याओं को खोजने की प्रक्रिया है और इसी दोरान हम उस समस्या को सुल्जाने की कोशिस भी करते हैं वर्तमान में इस बीदी का काफी महत्त दिया जा रहा है क्योंकि इस बीदी के द्वारा छात्र में स्यंव समस्या को बहतर ढंग से पहचान कर उसे सुल्जाय जाता है जब भी छात्र समस्या को अपना समझते हैं, समस्या की खुद पहचान करते हैं, तो वो उसमें पूरे आनंद के साथ सम्मिलित होकर उसे सुल्जाने की कोशिस करते हैं. समस्या का सुत्री करन उसके समाधान से कहीं ज़्यादा आवसक होता है, क्योंकि इससे छात्रों में प्रयावगिक कोशल का सरचना होती है, जब बच्चे समस्या का खुद से संग्रचना करते हैं, उसका सुत्री करन करते हैं, तो अवस्या ही वो समस्या को पहचानते हैं, इस नए प्रसनों का निर्मान, नए संभावनाओं की तलास, पुराने प्रसन को नए नजरिये से देखना, रचनात्मक कल्पना पैधारित है, यह उन बेग्यानिक सोच को बढ़ावा देता है। अर्थात, जब हम प्रसनों के अंदर नए संभावनाओं को खोशते हैं, जब उन में नए नए प्रसनों का निर्मान करते हैं, तो अवज से ही यह हमारी स्री नात्मक सोच को बढ़ावा देता है, और उसके साथ साथ हमारी बैग्यानिक दिश्टी कोन भी बिक्सित होती है। समस्या समधान की प्रक्रिया में हम समस्या प्रस्तितिकरन की अंदेखी कर देते हैं, जबकि वास्ता में समस्या प्रस्तितिकरन को भी महत्व देना आवसक है। से ही वह उनके समस्या समधान की प्रक्रिया में मददगार साबीत होगा एक समस्या को यदि हम समझना चाहें तो चाल्स एंड लेस्टर द्वारा उसे इस तरह प्रभासित किया गया है एक समस्या उस कार के भाती है जिसके लिए व्यक्ति जिसे वह कार मिला है उसके समधान के के लिए तत्पर होता है व्यक्ति को समस्या के समाधान के लिए कोई पहले से बना बनाया प्रक्रिया उपलब नहीं होती है अर्थात वह आरम से ही उस समस्या के समाधान की तरफ रहता है व्यक्ति उसके सुल्याव के लिए विभिन परकार के समाधान वीदियों का प्रयोग क का एक प्रमुक अंग भी है सिल्वर ने 1994 में समस्या प्रस्तिती करन को इस प्रकार पर भासित किया है कि समस्या प्रस्तिती करन नए समस्याओं के संग्रशना एवं ऐसे प्रस्नों जिससे वर्तमान प्रस्तिती को और बहतर डंग से समझा जा सके एवं समस्या के समाधान के द हम इस तरह देखते हैं छात्रों की समस्या प्रस्तुती करन की स्वतंत्ता उनमें विवीन परकार के सोच, उनमें समस्या समाधान खौसल, उनके गनीतिय समझ ये उन गनीतिय वधानों को मजबूत बनाने में सहायक होता है। इसके साथ ही समस्या प्रस्विति करन छात्रों के पाठ्य पुष्टकों योंग सिक्षक पर निर्भरता को कम करती है और उन्हें सिक्षा के साथ बैधर ढंग से जोड़ती है। अर्थात जब बच्चे समस्या को स्वें प्रस्तूत करते हैं तो वे उस समस्या को समधान करने में स्वें सम्मिलित होते हैं और इस परकार वो सिक्षक पर उनकी निर्भरता कम होती है और वे स्वें समस्या के हल में भली भाती जूर जाते हैं चात्रों को समस्या प्रस्तूत करन का मौका देने से उनमें चिंतन एवंग परावरतन का भाव का विकास होता है जब सिक्षक के जगा छात्र समस्या प्रस्तूत करते हैं तो उनमें समस्या को लेकर स्वामित्व का भाव विक्सित होता है और ग्यान को अर्जित करने में वेरूची के साथ महनत करते हैं कनिंगम 2004 में समस्या प्रस्तितिकरन के बारे में बताया है कि समस्या प्रस्तितिकरन विधी से छात्रों के जिग्यासा का काफी विकास होता है और वे काफी मन लगाकर गनितिय अधीगम में समिलित होते हैं समस्या प्रस्तितिकरन को बहतर ढंग से समझने के लिए इसके अंदर what-if-not strategy को समझना बहुत ही आवसक है ब्रावन एंवाल्टर ने 1993 में समस्या प्रस्तितिकरन के संदर में यह सुजहाओ दिया है कि समस्या पस्तिति करन एंग समस्या पर समधान के दोरा गनीच सिच्छा में क्या हो अगर नहीं रनीती का प्रयोक किया जाए यह सुजहाओ इस बात पर अधारित है कि किसी समस्या से संबंदित आयामों या गनों को यदि थोड़ा बदल दिया जाए तो इससे बहुत ही खोजी परकार के समस्याओं का जनम होता है जो काफी रूची कर जाच के लिए प्रुसाहित करते हैं अगर किसी समस्या में कुछ फेर बदल किया जाए उसके विविन आयामों को थोड़ा बदल दिया जाए तो उसमें विविन परकार के समस्याओं की पहचान की जा सकती है और उन समस्याओं की पहचान के द्वारा हम मूल समस्या का समधान हासिल कर सकते हैं क्या हो अगर नहीं रन्रिती या वाटिफ नॉट स्टाटेजी तिन सी धानतों पर काम करता है पहला समस्या से समंदित आयमों को टै करना, दूसरा क्या हो अगर नहीं रननीती का प्रयोक करना, यह उन्ग तीसरा इस समंदित नए प्रस्णों का निर्मान करना, यह छात्रों में विभीन परकार के तर्थ्यों पर चर्चा करने के लिए मौका परदान करता है। अगर उसके कुछ पक्षो को जोडा या घटा दिया जाए, तो उस समस्या पे क्या प्रभाब पड़ेगा। इस परकार इससे समस्या को हम बहतर ढंग से समझ सकेंगे और इस परकार छात्र इन विभीन समस्याओं के समाधान के द्वारा मूल समस्या को हल कर पाएंगे गनितिय समस्या प्रस्तुतिकरण के विभीन परिपेच्छ हैं इन परिपेच्छों के समझने से हम समस्या प्रस्तुतिकरण की विधी को बहतर ढंग से समझ पाएंगे पहला परिपेच्छ है समस्या प्रस्तुतिकरण की रचनात्मक गतिवीदी या असाधारन गनितिय च्हमता की विसेश्था अर्थात समस्या प्रस्तुतिकरन स्वय में एक रचनात्मक गतिविदी है और इसके द्वारा बच्चों में विविन परकार की गनितिय च्हमता का विकास की संभावनाय नीद है। समस्या प्रस्तुतिकरन का दूसरा परिपेच्छ समस्या प्रस्तुतिकरन की पूछताच उन्मूख या इंक्वाइरी ओरियंटेट निर्देशन की विशेशता है अर्थात समस्या प्रस्तुतिकरन स्वे में ही पूछताच उन्मूख निर्देशन को बढ़ावा देता है प्रस्तुतिकरन में गनीतिय गतिविधी की प्रमुक्ता की विसेस्ता। अर्थात समस्या प्रस्तुतिकरन में हमेशा ही विभीन प्रकार के गनीतिय गतिविधी सामिल होते हैं। इसमें बहुत सर प्रकार के गतिविधियों के साथ हम उस समस्या को समधान करने की कोशिस करते इसमें अगर अन्य परिपेच्छों को देखा जाए तो समस्या प्रसुतिकरन का छात्रों में समस्या समाधान को बढ़ाने की बिसेस्ता भी दिखती है अर्थात जब चात्र समस्या प्रसुति करन के द्वारा गनीच सीखते हैं तो उसके द्वारा वे विविन परकार के समस्याओं के समाधान को बढ़ाने में भी अगरसर होते हैं अर्थात उनमें समस्या समाधान के कौसल का विकास होता है इसके साथ साथ समस्या प्रस्तुती करन की छात्रों की गनीतिय समझ को पड़कने की बिसेस्ता भी सामने दिखती है अर्थात समस्या प्रस्तुती के करन के द्वारा हम छात्रों की गनीतिय समझ को पड़क सकते हैं अबें कितना गनीद जान रहे हैं, वो गनीद में कैसे आगे बढ़े रहे हैं, उनमें गनीद सीखने में क्या-क्यात त्रुटियां उत्पन हो रही हैं, इस परकार हम उनकी गनीदिय समझ को पढ़क कर उन्हें उप्यूखिंद फूरा उनकी गनीदिया और धर कि चादरों मेगनीत करते हैं तो उनमें कहीं न कहीं गनीत के प्रती का विकास होता है वे गनीत को पसंद करते हैं और उस तरह व 먹ना कर उसंस्ती सिय लृव्शिन समस्तृता करनीड़ C की कोशिस करते हैं समस्या प्रस्तुति करन के कुछ अधारबूत सी धान्त भी हैं जिसमें से पहला सज़ान्त है समस्या प्रस्तुति करन छात्रों के समस्या समाधान प्रक्रिया से प्रेरित होना चाहिए अर्थात समस्या प्रस्तुति करन हमेशा से ही किसी ना किसी समस्या के समाधान के तरफ अग्रिसित होना चाहिए। कभी भी हम समस्या प्रसिती करण इस तरह से उल्जाया हुआ नहीं बना सकते जिसमें कि हम समस्या के साथ-साथ विविन परकार के समस्या उत्पन करते रहें और मूल समस्या का समाधान तक नहीं पहुँच पाएं। अर्थात इस में हमेशा यह सोच होनी चाहिए कि किस तरह मूल समस्या का समाधान निकाला जाए। इसमें दूसरा सिध्धान्त है प्रतिदीन की गतिविदियों यह गनित्य प्रसितियों में समस्या का सुत्रिकरन होना चाहिए। अर्थात हम समस्या प्रस्तुतिकरन में जिन समस्यां को अध्यन करें जिन समस्याओं को सीखें वो हमारे दैनिक जीवन या छात्रों के दैनिक जीवन से प्रेडित होने चाहिए इस से छात्र उसमें रुची के साथ जुड़ पाएंगे और उन समस्याओं के समाधान के द्वारा वो अपने दैनिक जीवन के विभीन गनितिय समस्या या गनीज से जुड़े समस्याओं को भी हल कर सकेंगे। समस्याओं के प्रस्तिकरन में विभीन परकार के उधारन या विस्यों को समलित किया जाना चाहिए। अर्थात समस्या प्रस्तिती करण के समय हमें विविन परकार के उधारनों के द्वारा पहले बच्चों को इस बिधी की विशेस्ताओं को समझाना चाहिए जिससे कि वो इस बिधी का परियोग कर सकें, विविन परकार के प्रस्तिती करण पूछ सकें, येवं स्वें ही इन प प्रस्नों का उत्तर दे सकते हैं, जिसके द्वारा हम भैतर समस्या प्रस्तूत कर सके हैं, उन में खुश्च, इस प्रकार के प्रस्न हो सकते हैं, जिसके द्वारा हम नए प्रस्नों का निर्मान कर सकते हैं, जैसे कि हम इस समस्या को कैसे समप्त कर सकते हैं, इससे प्रेवित ह के विचार और कहां देखे हैं किसी क्रम में आगे बढ़ते हुए हम यह प्रस्ण भी पूछ सकते हैं क्या हम इन जानकारियों को किसी अन्य प्रकार से प्रयोक कर इस समस्या का समधान निकाल सकते हैं क्या हमारे पास इस समस्या को समधान करने के लिए प्रयाप जानकारिया है अगर हमें यह जानकारी नहीं दी जाती तो हम किस तरह की समस्या तक पहुँचते हैं हम किस परकार इन में से कुछ जानकारियों को बदल सकते हैं तब यह समस्या क्या हो जाएगी इस परकार इन प्रस्णों का उतर देते हुए हम भीविन परकार के समस्या प्रस्तुत कर सकते हैं और मूल समस्या का समधान कर सकते हैं समस्या प्रस्तुती करन के लिए भीविन दृष्टी कोन है जिसमें किल पैट्रिक के 1987 में दिये गया दृष्टी कोन परमूख है उन्होंने बताया कि किसी भी समस्या के समाधान के दो चरण हो सकते हैं एक जिसमे की नए समस्या की रशना की जाए और उसमें जान बुझकर कुछ सरते या प्रस्थितियों में बदलाव किये जाए जिससे या पता चले की नए समस्या क्या होगी और दूसरा जब कोई समस्या हल हो गई है तो उसे पलट करी यह देखा जाए यह अगर उसमें विभीन बदलाव किये जाएं तो उसके समधान पर क्या परवाव पड़ता है उधारन के लिए एक प्रस्ण लेते हैं जैसे कि राम एवंग उसके पिता की आईउ का योग 35 है यदि पिता की आईउ बेटे की आईउ से चार गुनी हो तो राम एवंग उसके पिता की आईउ क्या होगी यह प्रस्ण जब छात्रों के सामने रखा जाए तो इसमें विभीन परकार के बदलाव कर समस्या को समधान करने की कोशिज की जा सकती है जैसे कि इसमें इस परकार के प्रस्ण पूछे जा सकते हैं कि राम एवंग उसके पिता की आईवी का योग अगर 40 हो या यदि पिता की आईवी बेटे की आईवी से पांच गुनी हो या अगर उनके आईवी का योग अभी 40 है तो दो साल बाद उनके आईवी का योग क्या होगा इस परकार के विभीन प्रस्ण पूछ किर हम धीरे धीरे इस समस्या को हल करने की कोशिज करते हैं इसी के साथ स्टैनोव ने 1996 में समस्या प्रस्थिकरन के अपने दिस्टिकोन को दिया है इसमें विभीन परकार के प्रस्णों की कूछने की संभावने बताई गई है ये प्रस्ण विभीन परकार के हो सकते हैं मुक्त परकार के प्रस्ण या ओपेन इनेट कोस्टन उस समस्या से समंधित सिधान से मिलते-जूलते प्रस्ण. Questions related to the theories, related to the problem. किसी दिये गए चित्र यारेक से समंधित प्रस्ण. Problems related to the pictures or graph. इसी परकार किसी दिये गए समस्या से नए समस्याओं का सुत्री करन किया जा सकता है. और इसी के साथ जीवन के विविन प्रस्तितियों से जुड़े हुए प्रस्नों का निर्मान भी किया जा सकता है उधरन के लिए अगर एक वेक्ति ने 350 रुपे में साइकिल खर दी और एक साल बाद उसे अपने दोस्त को बेच दिया इस प्रस्तिति को अगर चात्रों को दिया जाए और उनसे विविन प्रकार के प्रस्न पूछे जाएं जिससे उनमें समस्या की पहचान समस्या को प्रस्तित करने समस्या को हल करने इत्यादी कोसल का विकास हो सके करने की जरूरत है इस प्रस्थिती में हम नीन परकार के कुछ प्रस्थन पूछ सकते हैं जैसे कि दिये गे प्रस्थिती को एक गनितिय समस्या का रूप दे अर्थाथ इस प्रस्थिती को एक गनितिय समस्या के रूप में त्यार करें और इसी के साथ एक और प्रस्थिती से समंदी तीन परकार के प्रस्थनों को त्यार करें अथाथ इसी प्रस्थिती से मिलते जुलते किनी तीन और प्रस्थितियों का निर्मान करें और उससे फिर प्रस्थनों का निर्मान करें इस तरह हम देखते हैं कि समस्या प्रस्तूती करन गनी सीखने में चात्रों की बहुत मदद कर सकता है तो विद्यार्थियो आज हम लोगों ने समस्या प्रस्तूती करन विधी के बारे में चर्चा प्रस्तूती की इसी के साथ हम लोगों ने देखा कि समस्या प्रस्तुति करन क्या है समस्या प्रस्तुति करन के परिपेच्छ क्या है समस्या प्रस्तुति करन के सिध्धान क्या है समस्या प्रस्तुति करन में किन-किन बातों का ध्यान दिया जाता है इस परकार समस्या प्रस्तिकरन के द्वारा गनीत में पिभिन समस्याओं के हल को निकाला जा सकता है आसा है आप सभी को यह चर्चा पसंद आई होगी और आप इससे जरूर लाब उठाएंगे धन्यवाद